अभिदम्मत्त संगों में चैतसिक के रूप में हम जितनी भी उसकी अंदर की महत्तम चीजे देखते हैं, उसमें काय म्रदुता और चित्त म्रदुता ये अत्यंत महत्त पूर्ण शोभन चैतसिक हैं। म्रदुतायों काय चित्त थदत्त समलक्कना म्रदुतायों तसा दिद्ध मनरसा अपटि धहतु पठानका काय चित्त पदठाना दिट्टि मान पच्च निका इसका मतलब है म्रदुतायों। म्रदु का मतलब होता है एक प्रकार की म्रदुता। जैसे की काय और चित्त की कठोरता का उपश्मन करना, उसको शीतल करना, म्रदु करना और उसकी कठोरता को दूर करना यही म्रदुता का भाव होता है। म्रदु कारता है कठोरता से मुक्तता, मुलायमता है। इसलिए यह दो प्रकार की होती है, काया की म्रदुता और चित्त की म्रदुता। जयसे हम विपष्णा ध्यान करते हैं, तो विपष्णा ध्यान में जैसे जैसे हम हمारी सव्वेत्ना को देखते हैं, और सव्वेत्ना को देखते समय शरील का जो कठोर तूल भाव जो बना रहता है, जिस जगह पर हम अदिक सुष्पताम से ध्यान करने से उसकी कठोरता दूर होती है और एक प्रकार की मुलायम मुरुदता वहां पर नियुमीत होती है यह काय के जगह पर भी होती है और चित्द की अवस्ता में भी ये बनी रहती है। तभी इसको कायचित्त थद्दता समलखना कहते हैं। मतलब यह जो कठोरता हमारे शरीन में बन रही है। चाहे पृत्वी धहत्तु के कारण हो या और स्तूलता के कारण हो या भोजन के कारण हो जिस भी प्रकार से हो। अगर विपशना करेंगे और सही प्रकार से उसको देखेंगे तब सव्वेदना का जो शुश्मतम स्वरुफ है वो शुश्मतम स्वरुफ यहाँ पर हमारे शरीर की अंदरता की जो कठोरता होती है। जो भी इस साधना में आगे बढ़ते उनको अधिक अधिक इसमें अनभूत होती है। वैसी बात, वैसी चीज, वैसी अनभूती यही हमारे कठोरता का उपशमन करना है। इसलिए यह चैत सीखें और यह शोभन चैत सीखें मतलब कुश्र चैत सीखें। तस निद्धत मनरसा उस कठोरता का दमन करना ही इसका कृत्य होता है। मतलब इस चैत सीख का क्राय मृदुता और चित मृदुता का जो काम होता है, कृत्य होता है, उस कठोरता को दूर करना ही होता है। दुष्टी एव मान प्रधान अकुशल चित्त पात, अत्मान भिवेश, अस मीमान, आदी से युक्त होने के कारण, किसी को भी परवाह नहीं करते, जैसे कोई सेदापती शत्रों के मध्य में जाकर भी उनकी परवाह नहीं करता, इसी परकात की किसी भी परवाह न करने की अत्यंत थद्ध या कठोर जो बनते हैं या होते हैं, वो शोबन दर्म इन दुरुष्टिमान आदी अकुषल धर्मों से संप्रिक्त नहीं होते हैं, मतलब जैसे सेनापती शत्रों के सेना में जाकर कठोरता उसके मन में निर्मित होती हैं, और वो बनी रहती हैं थद्ध या उस कठोर भाव को बना रहता हैं, तो अकुषल धर्मों से संप्रिक्त यह नहीं होता, इस परकार की स्तिती बनी रहती हैं, साथ ही जो स्तिती बनी रहती है वो अतिनत मृदु होती हैं जैसे इत्चेत सिक्क का अगर हम काम करेंगे, तो कोई भी अभिवान या असमीतामान इस प्रकार की जो भावदशामन में पैदा होती हैं, तो उसमें भी चित्त का म्रुदु बनना, काया का म्रुदु बनना ये प्रक्रिया होती रहती है। काया म्रुदुता चैतसिक स्कंद की कठोर्था का दमन करती है। अन्तहा चैतसिक स्कंद का म्रुदु होना क्राया म्रुदुता करती है। चित्त मृदुता की कठोता का चित्त मृदुता दमन करती है अंता चित्त का मृदु होना चित्त मृदुता कहिनाता है जिन पुद्गुलों में ये मृदुता दुर्बल होती है उनका चित्र शत्रु सेना के मद्ध में गए सेनापती की भांती होता है जो कुशल कर्मों के प्रति अत्यन्त कठोर होता है, जिसमें ये मृदताय बलवती होती है, उनका चित जातु बंदु के मद्द में आये हुए सिनापती के भांती होता है, जो कुशल कर्मों के प्रति प्रवन करता है, और इस प्रवन्ता का वो कृत्य बना रहता है। मतलब, जैसे कोई सेनापती शत्रु की सेना में या अपनी सेना में किसी भी प्रकार की मृदता नहीं दिखलाता। चाहे कोई भी मरे या कोई भी समाप तो उसको कोई फरक ने पड़ता लेकिन जिसके मन में कुशल चित्त चैतसिक भावना जो होती है वो मृद्धु भाव की होती है तो उनका चित्त शत्रू के सामने दुर्बल नहीं बना रहता उतना ही सतेज रहता है और अपने जाती बना रहता है इसलिए उस कुशल कर्मों का प्रवन करना ही उसका कार्य बनता है इसका जो प्रतिपस्थाञ जो होता है वो अपटी धातु पठान बतलब शोगन अलंवो में अप्रतिघात इसका मतलब होता है अब याधन मतलब अनुलम, अनुलम सभावाले धर्म होते हैं, ये विपशना साधना करने वाले साधक जो अत्यंत उच्छा वस्ता को प्राप्त हुए है, उनके ज्ञान में अवबासित हुए हैं, वैसे काय चित पदठाना, मतलब चैतसिक सम्होज है काय का, और चित उसका असन कारण हो चित मतलब काया का चैतसिक जो है, उसी कारण, उसका असन कारण चित बना रहता है, दिट्टी मान पचर निका, ये मृदताए, दृष्टी मान प्रतान क्लेश धर्म का पतिपक्ष होता है, इन मृदताओं के बल से रूप काय, मतलब शरीर भी मृद होता है, जैसे शान्त और निर अभिमानी बलवान पुद्गल की अकृती मृद्व होती है, जैसे कोई शान्त और निर अभिमानी बलवान पुरुष्ट होता है, उसकी अकृती मृद्व मतलब अंदर से वो कोई भी प्रकार का प्रभाव उसके मन में नहीं होता, कोई भी कठोरता उसके मन में न लेती है तो ये क्रिया और ये पदुठान को हम जानना बहुत ही जरूरी है क्यूंकि बहुत सारे लोग विपशना साधना करते हैं या बहुत सारे लोग धंमक की बात करते हैं विपश्णा साधना करते समय हम कहा पर है और किस प्रकार है और कौन सी क्रिया को कर रहे है इसी को सही प्रकार से जानना चरूरी है। बहुत सारे लोग उसके बारे में तो बात करते हैं लेकिन जो अंदर की सुष्पतम प्रक्रिया जो हो रही है उस प्रक्रिया को वो नहीं जानते हैं। किसी भी प्रकार का बजन शरीक के अंदर से मुक्तोनी की प्रक्रिया इसको क्या-क्या सम्भूदित किया जाता है यह इस अभीधम्म की सब शुंकला में या अभीधम्म में बहुती स्पस्टिकरन से या बहुत विश्वश्चनाफमक्रिया से उसका पृत्थकरन करके बता साया है तो इसी को हम ठीक प्रकार से समझेंगे तभी हम साधना को और बलवान बना सकते हैं और साती धम्म को क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे जो धम्म की उपर उपर की बात करेते लेकिन सुश्मतम स्तर से वो बात कहा से आती है वो बात बुद्ध की जो अपनी अनभूती से आती है उस अनभूती को न जानते समय या उस अवस्ता को न जानते समय उपर उपर की बातों में लोग अगे रहते इसी कारण उनको भी इन बातों को समझ में नहीं आता है इसलिए इसे सुश्मतम ढंग से रानना होगा और इसलिए हमें अभिधंभ तसंगो इस अभिधंभ पीटक को जानने के लिए जो अवश्रक ग्रंते इस ग्रंत का अध्यापन करना होगा तो इसे हम जानेंगे काई म्रदुता और चित्त म्रदुता ये दो शोबन चेत सिखे इन दो शोबन चेत सिखे हम अपनी साधना में अग्रेसर हो सकते और धम को सही प्रकार से जानने की प्रक्रिया कर सकते धन्यवाद